नमस्कार दोस्तों, हमारे इस मिशन 2022 के जो लाइव हुआ करेंगे वो नियमित रूप से बुधवार और शनिवार को हुआ करेंगे। समय फिक्स रहेगा सवा आठ बजे। और इस समय में हम लोग राजस्थान के जनहित के व्यापक मुद्दों पर बात करेंगे। हमारी सारी बातें सत्य और तथ्य पर आधारित होंगी और हम समाज में एक व्यापक जन जागरण करेंगे। हम चाहते हैं कि हमारे समाज के बहुत सारे लोगों को राजस्थान सरकार के, केंद्र सरकार के बनाए हुए कानूनों की जानकारी हो, कुछ खास खास योजनाओं की जानकारी हो। और हम लोग 2022 में कुछ सेलेक्टेड कानूनों को, कुछ योजनाओं को धरातल पर उतारें। हमारा नारा भी यही है, जागो, जानो और जीतो जंग ज़िंदगी की। अगर आप जाग गए, जान गए तो खुद की ज़िंदगी की भी और समाज और देश की जंग भी जीत लेंगे। और ये सबसे कठिन काम है इस देश में जो हम लेकर चल रहे हैं। लोगों को भरमाना आसान है, उनको बहकाना आसान है, उनको बहलाना आसान है, लेकिन समझाना बहुत मुश्किल होता है। और वो भी ऐसे देश के लोगों को जिनकी नींद अभी भी उड़ी नहीं है एक हज़ार साल के बाद भी, जो अभी भी राजतंत्र के युग में जीने के आदी हो चुके हैं, उनको ये बातें कहना काफ़ी मुश्किल है। लेकिन ये मुश्किल काम हमने हाथ में लिया और पिछले पंद्रह सालों से हम ये काम कर रहे हैं। अब हम हमारे काम के निर्णायक दौर में हैं। ये वर्ष हमने चुन रखा है 2022 राजस्थान में लोकतंत्र की ज़मीन तैयार करने का। और इसके लिए हम लोग दिन रात मेहनत करेंगे। हम सारे लोग मिलके राजस्थान के लोगों को और राजस्थान की सरकार को आपस में जोड़ देंगे। और जितना ज़्यादा ये खाई पाटी जाएगी जानकारियों के द्वारा, उतना ही ज़्यादा इस प्रदेश में लोकतंत्र मज़बूत होगा और विकास की गाड़ी चलना शुरू होगी। और कोई रास्ता नहीं है दोस्तों, इसके अलावा कोई स्थायी समाधान है ही नहीं।
इसलिए हमने एक योजना बनाई है। 29 दिसंबर 2021 से शुरू होकर दिसंबर 2022 तक हम 1000 लोगों का एक संगठन बनाकर, सक्रिय लोगों का, जागरूक लोगों का, जिम्मेदार लोगों का, जिंदा लोगों का संगठन बनाकर राजस्थान में वो काम करने वाले हैं जो इस देश में अभी तक नहीं हुआ है। समाज की सोच और समाज की दिशा, सरकार की सोच और सरकार की दिशा बदलने का काम हम सब लोग करेंगे। बहुत सारे विषयों पर मैं बोला करता हूँ और मुझे अच्छा लगता है जब मैं किसी सामाजिक समारोह में जाता हूँ और लोग मुझे कहते हैं कि आपका वो लाइव हमने देखा था, वो प्रोग्राम हमने देखा था, इसमें आपने ये कहा था, उसमें हमने ये कहा था, तो मुझे लगता है कि मैं जो ये मेहनत कर रहा हूँ मेरे साथियों के साथ, ये समाज की गहराई में पहुँच रही है। जब अनजान लोग मिलकर कहते हैं कि हमने आपके इस कार्यक्रम को देखा था और वो चीज़ आपकी हमको पसंद आई थी, आप लोग ठीक काम कर रहे हैं, ये अप्रिसिएशन जब मिलता है तब लगता है कि हाँ, हम लोग बिल्कुल सही रास्ते पर हैं। हम धीरे चल रहे हैं लेकिन सही रास्ते पर चल रहे हैं। आज हमारे जो 21-22 मुद्दे हैं जिनको हम मिशन 2022 में लेंगे, उनमें से एक मुद्दे पर आपसे मैं बात करूंगा और वो मुद्दा हमारा नए पुलिस कानून का है। पुलिस कानून 2007 का, जिसके बारे में राजस्थान के अधिकतर लोग नहीं जानते, पुलिस के अधिकतर कर्मचारी अधिकारी नहीं जानते या अधिकारी जानना नहीं चाहते, और जिसके बारे में अधिकतर राजनेता भी नहीं जानते कि पुलिस का नया कानून बन चुका है। और ये कानून 2007 में बन चुका है। राजस्थान की विधानसभा ने ही सुप्रीम कोर्ट के कहने पर अपने मन से नहीं बनाया। पुलिस को कोई नहीं छोड़ना चाहता, सब चाहते हैं पुलिस हमारे दबाव में रहे, हमारे कहने से काम करे, उल्टे सीधे काम करे। इसलिए पुलिस को छोड़ना राजनेताओं के लिए सबसे मुश्किल काम है। आप पानी वाले विभाग को साइड में कर दीजिए, बिजली वाले विभाग से उनको कोई मतलब नहीं है, आप समाज कल्याण का विभाग कहीं भी रख दीजिए, लेकिन पुलिस का विभाग उनको अपने हाथ में चाहिए। इसके लिए मुख्यमंत्री भी नहीं छोड़ना चाहते, मुख्यमंत्री भी किसी को गृह मंत्री नहीं बनाते। बीजेपी में और कांग्रेस दोनों में वो गृह मंत्रालय अपने पास रखना चाहते हैं, क्योंकि सारी ताकत स्टेट की पुलिस में होती है। लेकिन नया कानून बन गया 2007 में, सुप्रीम कोर्ट के दबाव में राजस्थान की विधानसभा ने इसे 2007 में पारित कर दिया था और बहुत डंडा किया सुप्रीम कोर्ट ने, तब जाके राजस्थान की सरकार ने ये कानून के अनुसार नियम बनाए। हर कानून के साथ नियम बनाने होते हैं, रूल्स बनाने होते हैं। 2010 में जाके कहीं इन्होंने नियम बनाए। लेकिन नियम बनाने से क्या होता है, उनको लागू करना भी सरकार के हाथ में होता है। और जब जनता सोई भी होती है तो सरकार कभी भी जनता के हित के कानून नियम लागू नहीं करती है।
और ये राजस्थान और भारत की असल दशा है। यहाँ पर बैठे तथाकथित बुद्धिजीवी इन कानूनों की एबीसीडी भी नहीं जानते और जानना भी नहीं चाहते। वो भी अठारहवीं सत्रहवीं सदी के लोगों की तरह जय जयकार करना चाहते हैं, जिंदाबाद जिंदाबाद करना चाहते हैं और शोषण को बढ़ते हुए देखना चाहते हैं, उसका प्रतिकार नहीं करना चाहते। अभी तक जो इस चौपाल में पधार चुके हैं उन सबको मैं फिर से नमस्कार करता हूं और उनसे अनुरोध करता हूं कि ये ठीक बात राजस्थान की पुलिस के बारे में अधिक लोगों तक पहुंचे, इसके लिए आप अपने सामने मोबाइल फ़ोन में एक बटन दिया हुआ है शेयर का, उसको दबा दें। तो आपकी मित्र सूची में जो भी लोग हैं जो जानना चाहते हैं, जो जागना चाहते हैं, उन तक बात पहुंच जाए। जो जागना नहीं चाहते उनको सोने दीजिए, लेकिन कोई जागा हुआ है और जानना चाहता है तो उसको थोड़ी मदद करिए, क्योंकि ये जानकारी का दिया जलेगा आपके दिमाग में, फिर दूसरे के दिमाग में, तीसरे के दिमाग में, तो जागरण होगा। आप शेयर कर दीजिए। और जो लोग बाद में देखें इस लाइव वीडियो को, यहाँ पर रिकॉर्डेड रहेगा, वो बाद में भी शेयर कर सकते हैं। और अपने कमेंट्स के साथ, अपनी समझ के साथ इस पर पोस्ट भी लिखिए कि आज के लाइव के बाद में मैं यह समझा हूँ, यह समझी हूँ कि राजस्थान की पुलिस के लिए अब नया कानून यह है और उसको इसके अनुसार काम करना चाहिए और हम ये काम करवा कर रहेंगे। तो मुद्दा बहुत स्पष्ट हो आपको, राजस्थान का नया पुलिस कानून 2007, और ये एलएलबी करने जैसा मामला नहीं है। आप इसको, इसकी भाषा कानून की का नाम सुनते ही ऐसा नहीं सोचे कि अब ये तो हमारे बस का सौदा नहीं है। मैं बहुत सरल शब्दों में आपको ये सब बताऊंगा। तो 2007 में राजस्थान की विधानसभा ने एक नया कानून बना दिया, राजस्थान पुलिस अधिनियम 2007, और यह तय हुआ कि अब राजस्थान की पुलिस इस नए कानून के तहत काम करेगी। इस नए कानून में क्या है जो पहले के पुलिस कानून में नहीं था, ये बात आप समझ लीजिए। पहले का जो कानून था वो 1861 में बनाया था अंग्रेजों ने भारत में राज करने के लिए, और आप समझ सकते हैं कि जब बाहर के लोग यहाँ पर राज करना चाहते थे तो उनको किस प्रकार की पुलिस चाहिए थी। उनको ऐसी पुलिस चाहिए थी जिससे जनता डरती हो, जिससे राज का खौफ लोगों के दिमाग में रहे। ये उस पुलिस की पहली शर्त थी। अपराधों की जांच करना, अपराधियों को सजा देना, ये काम भी था, लेकिन पहला काम था कि राज का डर कायम रहे। तो 1861 की जो पुलिस थी वो इसी कानून के तहत काम करती थी, इसी उद्देश्य के साथ काम करती थी।
देश आज़ाद हो गया उन्नीस सौ सैंतालीस में। जो राज के भूखे लोग थे, राज में इतने मस्त हो गए कि उन्होंने सोचा कि इस पुलिस कानून को बदलना ठीक नहीं है। हम पहले वाले जो शासक थे, उनकी तरह इस पुलिस का दुरुपयोग करें ताकि जनता हमसे डरी रहे। और पुलिस से अच्छा कोई साधन है नहीं जनता को डराने का। फिट कर देंगे, जेल में डाल देंगे, ये पुलिस के डर से लोग बाग दूर रहते हैं। और आज जितने भी लोग सत्ता में भागीदार होना चाहते हैं, उनके मन में कहीं ना कहीं यह रहता है कि मैं फ़ोन करूंगा तो मेरा फ़ोन एसपी उठाएगा, डीवाईएसपी उठाएगा, थानेदार उठाएगा। ये उनके मन में भावना रहती है, मैं इसका दुरुपयोग करूंगा। वो कभी यह सोचकर इस राजनीति के पैसे में नहीं आते हैं कि हम पुलिस के माध्यम से जनता को न्याय दिलवाएंगे। ये उनके दिमाग के किसी भी कोने में नहीं होता है। इसलिए लोग खूब पैसा खर्च करके विधायक बनना चाहते हैं, सांसद बनना चाहते हैं, मंत्री बनना चाहते हैं। तो पुलिस उनकी पहली प्राथमिकता होती है सत्ता के दुरुपयोग की। लेकिन कुछ लोगों ने, भले लोगों ने उन्नीस सौ पंचानवे के आसपास सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। कुछ पुराने जो डायरेक्टर जनरल थे, ईमानदार थे पुलिस के, जिनको ये लगता था कि अब यार बहुत हो गया ये, इस अंग्रेजी किस्म की पुलिस को अब जाना चाहिए और हमारी देसी पुलिस को आगे आना चाहिए, हम जो हमारी अपनी लगे, जिससे बच्चे डरे नहीं। तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। माननीय प्रकाश सिंह जी, माननीय फेलेरो साहब, ऐसे कई अधिकारियों ने सुप्रीम कोर्ट को कहा कि अब इस हिंदुस्तान में नई तरह की पुलिस चाहिए जो जनता को अपनी लगे और जो राजनीति से मुक्त हो, जिस पर दबाव ना हो बात बात में अन्याय का साथ देने का। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी बात को सुना, क्योंकि संसद तो किसी भी तरह से तैयार नहीं थी किस तरह का नया कानून बनाए, आज भी नहीं है। संसद तो मजबूरी में कानून बनाती है जनता के हित के। जब मजबूरी आ जाती है कि सूचना का अधिकार देना ही होगा तो देती है। मजबूरी आ जाएगा नया पुलिस कानून बनाना तो बनाती है। मजबूरी आ जाएगी शिक्षा का नया कानून बनाना तो बनाती है। मजबूरी में जनहित के कानून बनाती है। हाँ, अगर कॉरपोरेट का स्वार्थ हो, उनके मालिकों का, उनके जो पीछे असली मालिक बैठे होते हैं जिनकी कठपुतलियां हैं, उनके हित में कोई कानून बनाना हो, उसमें फिर ये लोग बहुत जोर लगाते हैं। लेकिन जनहित के कानून बहुत मुश्किल से बनते हैं। रंजीत भाई, मैं लाइव आता हूं बुधवार और शनिवार को और सवा आठ बजे का समय रहता है। आपने पूछा इसलिए मैंने बताया। और आप आइए, आइएगा और कोशिश करिएगा कि आप जब इस लाइव में बैठें तो आपके साथ आपके दोस्त भी बैठें और सब लोग सुनें और मनन करें। मैं जो बातें कह रहा हूं वो सबके हित की बात है।
तो सुप्रीम कोर्ट के कहने पर कानून बनाने की प्रक्रिया शुरू हुई। केंद्र सरकार ने तो मना कर दिया, हम कानून बनाएँगे नहीं, पुलिस तो राज्य का विषय है, वो कानून बनाए। राज्यों को लिखा, लिखते लिखते बहुत साल हो गए और राजस्थान की सरकार ने 2007 में कानून बनाया। अब आप सोच लो, उन्नीस सौ पंचानवे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है और 2007 यानी 12 साल बाद राजस्थान की सरकार मानी कि हाँ हम पुलिस की सुधार के लिए कानून बनाएँगे। ऐसे ही उन्होंने डंडा कर करके और सारी राज्य सरकारों से ये नया कानून बनवाया। इन्हें पुलिस रिफॉर्म कहा गया, पुलिस सुधार कहा गया। इन कानूनों में दो बातें रही। एक तो यह रही कि पुलिस को राजनेताओं से थोड़ा दूर करना है, उनके दबाव में अनैतिक काम ना करे पुलिस, इतनी व्यवस्था कर देनी है। हाँ, उनको सम्मान दे, कोई दिक्कत नहीं है, जनप्रतिनिधि उनको सम्मान दे, उनकी बात को सुने, क्योंकि इतने लोगों के प्रतिनिधि हैं, लेकिन उनके दबाव में अन्याय का साथ ना दे, उनके चंगुल से मुक्त करवाना था। और दूसरा, पुलिस और जनता को नजदीक लाना था। पुलिस और जनता को आपसी विश्वास में, आपसी समझ के साथ नजदीक लाना है। इससे क्या होगा? इससे अपराधों को रोकने में मदद मिलेगी, जो पहला उद्देश्य होना चाहिए पुलिस का। पुलिस के दो उद्देश्य होते हैं, एक तो होता अपराध को रोकने का, एक होता अपराध की जाँच करने का, जब अपराध हो जाए उसके बाद जाँच करने का। लेकिन हमारी कोशिश होनी चाहिए कि अपराध हो ही ना। जैसे हम लोग हम लोग चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग का जिम्मेदारी समझते हैं, स्वास्थ्य ठीक रहे और अगर बीमार हो जाए तो चिकित्सा हो जाए, तो स्वास्थ्य ठीक रहे इस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाना चाहिए। एक अच्छी व्यवस्था में चीज़ों को खराब होने से पहले रोकने का काम किया जाता है। तो अपराध होने से पहले रोकना चाहिए। कोजाराम जी, मैं एमएसपी के मुद्दे पे भी बोलूँगा, संभवतः मैं शनिवार को इस पर बात करूँगा। मैंने इसका खूब अध्ययन किया है और मैं इस पर भी आपको बताऊंगा कि हमारे लिए एमएसपी ज़्यादा ठीक रहेगी या भाव का अंतर है वो देना ठीक रहेगा या प्रति एकड़ खेती का खर्चा देना ठीक रहेगा। इस पर मैं विस्तार से शायद शनिवार को बोलूँगा। तो दोस्तों, ये दो चीज़ें रखी गई, पुलिस और नेताओं को थोड़ा दूर करना, पुलिस और पब्लिक को थोड़ा पास लाना, यानी पुलिस पॉलिटिक्स के बीच में गैप बढ़ाना और पुलिस और पब्लिक के बीच में गैप कम करना, ये इसका उद्देश्य था। और जो इसका लक्ष्य था कि अपराधों को कम किया जाए। कानून पास हो गया 2007 में, लेकिन उसके कानून के अनुसार नियम बनाने पड़ते हैं। ऐसे ऐसे चलती है व्यवस्था, ऐसे चलती है। लेकिन राजस्थान की सरकार ने नियम बनाने में कोई रुचि दिखाई नहीं। फिर जो लोग सुप्रीम कोर्ट में गए थे उन्होंने कहा देखो साहब कानून तो बना दिया इन्होंने, अभी तक नियम नहीं बनाए। उन्होंने मेहनत की, ये जो दूसरे साथी आप जो दूसरे कमेंट्स लिख रहे हैं ना, उन बातों को छोड़िए, कितने रुपए चाहिए, कितने रुपए नहीं चाहिए, इसको छोड़िए। मैं जो बात कह रहा हूँ उसको समझिए, बहुत गंभीरता से समझिए। और जितना आप समझेंगे, जितना जानेंगे, उतना आपका विश्वास बढ़ेगा। इस व्यवस्था के प्रति आपका विश्वास बढ़ेगा, आपका खुद पर भी विश्वास बढ़ेगा। जब जानकारी होती है विश्वास बढ़ता है, बिना जानकारी के डर लगता है। तो इसको सुनिएगा, मेरी बात को प्रेम से सुनिएगा। मैं जानता हूं आपका टाइम बहुत कीमती है और ये बड़ा बोरिंग किस्म का चैप्टर हुआ करता है इस तरह का, लेकिन हमारे लिए और हमारे परिवारों के हित में ये बातें कहना और सुनना समझना बहुत ज़रूरी है। अब जो 200 साथी आ गए हैं तो मैं हमेशा हर ब्रेक पे एक बात कहता हूँ, 200 साथी आ गए हैं तो कोशिश करें कि एक बार आप जो जिन लोगों ने पहले शेयर नहीं किया शेयर कर दें। और ये ध्यान रखेंगे, मैं शेयर करने का बोलता हूं तो आप ग्रुप वगैरह जिन जिन में हैं उनमें शेयर करने की जरूरत नहीं है। आप केवल एक शेयर करिए अपनी खुद की आईडी पर, सिंपल शेयर बस। मुझे इस तरह की सस्ती लोकप्रियता भी नहीं चाहिए कि भाइयों जितने भी ग्रुप हैं सब में शेयर कर दो, उस तरह की जरूरत नहीं है। ऐसे अपने को कोई हल्दी तेल नहीं बेचना है, एक विचार है तो विचार तो बहुत गंभीर लोगों के पास जाना चाहिए। तो आप लोग इसको, इसका ध्यान करिएगा कि एक बार शेयर करें अपनी आईडी पे और फालतू के ग्रुप वगैरह मत भेजिए, कोई मतलब नहीं इसका, इतना बहुत है। Thank you. तो अपराध कम करना इसका उद्देश्य है, अपराध को रोकना इसका उद्देश्य। अपराध की जांच होने के बाद में न्याय तक पहुंचाना ये तो उद्देश्य है, लेकिन उससे भी बड़ा उद्देश्य है। अ, हमारे जो साथी कह रहे हैं उमेदा राम जी कि थानेदार और डीवाईएसपी का नज़रिया बदलना पड़ेगा। ये नज़रिया तभी बदलेगा उमेदा राम जी जब हम अपने अधिकारियों के, हम अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होंगे। जब उनको समझ में आ जाएगा कि अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हैं, उनकी भाषा बदल जाएगी। हम जागरूक नहीं हैं, हम आंख मीच के बैठे हैं तो कोई भी हमारा शोषण करेगा, कोई भी हमको गाली देगा, ये बात मान के चलो। कोई भी देगा, बाजार का दुकानदार भी हमको कहेगा कि लेना तो ले, नहीं तो भाग यहां से, कोई ना कोई बोलेगा। तो हमको जागरूक होना पड़ेगा। यही मैं बात आपके सामने आज रख रहा हूं। अनिल कुमार जी पूछ रहे हैं कि पुलिस का आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट रहना ठीक है या नहीं है, इस पर भी अभी अपन बात करेंगे। अनिल कुमार, अ, मुझे नहीं लगता कि डिस्ट्रिक्ट से बाहर रहने से कोई पुलिस ज़्यादा अच्छी हो जाती है, हमने करके देख लिया, मुझे इससे, मुझे इसमें कोई ज़्यादा फर्क नज़र आता नहीं है। लोग सोचते हैं रिश्तेदारियां वगैरह होंगी, आसपास के लोग मिलने वाले होंगे तो उनका पक्षपात करेंगे, लेकिन अगर ये कानून सही ढंग से लागू हो जाए तो किसी के हाथ में कुछ रहेगा ही नहीं, वो किसी का पक्षपात कर भी नहीं पाएगा। तो आप व्यवस्था को ठीक कर दो ना, बजाय इसके कि इन पुलिस वालों को इधर उधर दूर दूर फेंको अलग अलग जिलों में, व्यवस्था ही ठीक कर दो। उसके बाद चाहे हमारे मोहल्ले का ही पुलिस वाला हो, क्या दिक्कत है, उसको तो कानून लागू करना पड़ेगा जैसा लिखा है। तो पुलिस पर हम इसलिए ये सारी बातें लागू करते हैं क्योंकि हम इन कानूनों को ठीक से लागू नहीं करते।
आप लिखते रहिए अपने जो कमेंट्स हैं, मैं जहां जहां पर संभव होगा तो मैं उसके भी जवाब दूंगा। तो दोस्तों, इस कानून में दो बातें हैं, पुलिस और पॉलिटिक्स को थोड़ा दूर करना, पुलिस और पब्लिक को पास लाना, ताकि अपराधों को रोका जा सके, होने से पहले, घटित होने से पहले रोका जा सके। अब ये जो नया कानून बना है, इसमें पुलिस वालों को क्या फायदा है, जो कर्मचारी हैं पुलिस वाले, उनको क्या फायदा है? सबसे पहला फायदा तो यह है कि उनका जो टेन्योर है वो दो साल के लिए सुरक्षित हो जाएगा। स्पष्ट लिखा है कि पुलिस के अधिकारियों कर्मचारियों की पोस्टिंग आप करें तो दो साल के लिए करें। दो साल से पहले अगर आपको किसी पुलिस कर्मचारी अधिकारी का ट्रांसफर करना पड़े, देखिए डीजी से कांस्टेबल तक बात, अगर किसी पुलिस अधिकारी कर्मचारी का ट्रांसफर करना पड़े तो आपको लिखित में स्पष्ट कारण देना होगा कि इस अधिकारी को या इस कर्मचारी को यहां पर क्यों नहीं रहना चाहिए। ये नहीं कि वो कोई एसपी आया छह महीने तक लगा हुआ और साहब को जची नहीं, उसको वहां से वहां हटा दिया, किसी को साल भर बाद हटा दिया, कोई सब इंस्पेक्टर लग गया है साल भर से, फिर नेताजी को जची नहीं उसको हटा दिया। ये नहीं होना चाहिए। वो दो साल का टेन्योर, और ये सोचा गया कि वो दो साल के लिए अपने बच्चों को, फैमिली को साथ लाएगा, उनके लिए प्लानिंग करेगा, ढंग से रह सकेगा अपने बच्चों के साथ। वरना इस डर के मारे वो पुलिस के जो लोग हैं जिला मुख्यालयों पे कहीं कहीं पे अपने बच्चों को रखते हैं, साथ में नहीं रखते कि क्या पता किस दिन ट्रांसफर हो जाए। सेंट्रल गवर्नमेंट में ऐसा नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट सारे फिक्स होता है, चार चार साल का टेन्योर होता है, सब लोग अपनी प्लानिंग करते हैं कि अब चार साल हमको यहीं रहना है, अमूमन चार साल का टेन्योर रहता है। मैं कई बार पुलिस वालों को हंसता हूं, जब आपका ट्रांसफर पहले कर देते हैं, दो साल पहले, तो आप कोर्ट में क्यों नहीं चले जाते? ये तो कानून है, नीति तो है नहीं। अगर नीति है तो उसको लागू कराने में चलो थोड़ी दिक्कत आती है, लेकिन ये तो स्पष्ट है, कानून बना हुआ है, उससे पहले आपका ट्रांसफर कर दिया, आप कोर्ट में जाके स्टे लेकर आ जाइए, मेरा ट्रांसफर कैसे कर सकते हो? या तो कारण बताओ, मेरा यहाँ रहना कितना खतरनाक है, स्पष्ट कारण बताओ। कोई गलती की है तो उसकी सजा दो। ट्रांसफर क्या चीज होती है? ट्रांसफर का मतलब था पूरे परिवार को सजा देना, तो परिवार ने क्या गलती की है? परिवार की सुरक्षा के लिए नियम बनाया। तो कर्मचारियों को सुरक्षा है, गारंटी है दो साल की। हम लोग क्या करेंगे मैं अभी आपको बताऊंगा। हम लोग इस बारे में क्या करेंगे, वो दो साल तक रह जाए नौकरी में वहां पर, हम लोग क्या मेहनत करेंगे अभिनव राजस्थान पार्टी की तरफ से। जो जानते हैं ठीक है, जो नहीं जानते उनको बता दूं, मेरा नाम डॉक्टर अशोक चौधरी है, अभिनव राजस्थान पार्टी से हूं मैं। और हमारी पार्टी राजनीति को हटाकर उसकी जगह लोकनीति लाना चाहती है, इस गंदगी को हटाना चाहती है। और लोकनीति है जो लोगों के हित में नीति हो उस पर काम हो। राज की नीति हमेशा राज के हित में होती है, राजनेताओं के हित में होती है। हम चाहते हैं जनता के हित में नीतियां रहे और जनता के हित में काम हो। इसलिए मैं, हमारी पार्टी नई तरह की एक पार्टी है, पूरे भारत में ऐसी कोई पार्टी है नहीं। हम राजनीति शब्द से ही घृणा करते हैं, हमें बिल्कुल ही पसंद नहीं है। वो राजतंत्र की नीति थी, अब उसका कोई यहाँ पर काम नहीं है, उसको हटा देना चाहिए। अब यहाँ पर केवल वही नीति होनी चाहिए जो आम जनता के हित में होती है।
और ये बहुत टेढ़ा काम है जो हमने हाथ में ले रखा है। आप लोग सहयोग करेंगे तो 2022 में हम आपको लोकनीति के दर्शन करवा देंगे। थोड़ी पीठ मजबूत चाहिए, लोग साथ चाहिए। कानून तो बने हुए हैं, हमें नए कानून नहीं बनवाना है, हमें तो इन कानूनों को लागू करवाना है। एक तो मेहनत करनी होती नए कानून बनवाने की, तो वो प्रकाश सिंह जी और उनके साथियों ने बनवा दी। सैल्यूट टू देम, उन्होंने जय हिंद कर दिया, अब पूरा जय हिंद हमको करना है। कानून तो बना दिया उन्होंने। तो एक तो फायदा ही हो जाएगा। दूसरा इससे फायदा हो जाएगा कि जो पुलिस वालों की ड्यूटी लगती है कि दिन में घूम रहे हैं इधर से उधर गाड़ी लेके, जिसे हम लॉ एंड ऑर्डर कहते हैं, उसमें घूम रहे हैं, कोई मामला हो गया तो वहाँ घूम रहे हैं, और फिर वो जांच भी कर रहे हैं। इस नए कानून में यह है कि पुलिस की अलग अलग ड्यूटी होगी। एक बैच होगा वो तो यही काम करेगा जो लॉ एंड ऑर्डर में कानून और व्यवस्था को मेंटेन करके रखेगा, और दूसरा होगा जो अपराध की जांच करेगा, ताकि जो जांच कर रहा अधिकारी पूरा ध्यान लगाकर जांच करे, वो बाकी चीज़ों से डिस्टर्ब नहीं हो। तो जांच वाला काम बहुत महत्वपूर्ण है, उस जांच के मुद्दे पर वो ज़्यादा ध्यान दे, उसको अलग अलग कर दिया जाएगा तो पुलिसकर्मियों को राहत होगी। वरना ये फाइल लेके वहाँ गया, इतने में फ़ोन आ गया कि वहाँ जाओ, वहाँ पर कोई पंगा हो गया, वहाँ जाके खड़े हो जाओ। और तीसरा क्या होगा, उनकी जो ट्रांसफर्स हैं उनके अंदर पारदर्शिता आ जाएगी, नीति बन जाएगी, मनमाने ढंग से ट्रांसफर नहीं हो पाएंगे। ये पुलिस कर्मचारियों को फायदा होगा, राजनीतिक दखल नहीं होगा, तो अपने मन को, अपनी आत्मा को मारना नहीं पड़ेगा बात बात। हालांकि वो खुश है, मैं ये कह रहा हूं, वो 90% लोग तो इसमें खुश है, राजनीतिक दखल में भी खुश है, उनके अपने मायने हैं, लेकिन हम उनके मायनों के साथ कैसे चल सकते हैं? हैं तो हमारे समाज के ही लोग, लेकिन उनके हिसाब से हम चल नहीं सकते। हमको राजस्थान की पुलिस नए रूप में चाहिए। थोड़े से कर्मचारियों के लिए हम पूरे समाज को खराब होने दें, पूरे समाज का शोषण होने दें, निर्दोष लोगों को जेल में जाने दें, ऐसा हम नहीं होने देंगे। ये हमने तय कर लिया और 2022 में ये सारे, सारा जो कानून है उसको लागू करवा के रहेंगे और दमदार तरीके से लागू करवाएंगे। राम मनोहर लोहिया कहते भी थे ना, कोई जिंदा कौम होती है वो पाँच साल के लिए इंतजार थोड़ी करती है कि कब चुनाव होंगे, फिर हम लोग आएंगे, जीतेंगे, फिर हम करेंगे, कुछ भी नहीं कर पाएंगे। जनता के लिए क्या आराम है इसके अंदर? इस नए कानून में, पुलिस कानून, जनता को क्या आराम है? एक तो पुलिस का डर कम हो जाएगा, खौफ कम हो जाएगा। पुलिस का नाम लेते ही लोगों को डर लगता है ना, कैसे थाने में जाएं, किसको साथ लेके जाएं, झूठा भी नाम लिखा दिया तो डर लगता है अब क्या होगा।
थोड़ा खौफ कम है, थोड़ा कम होगा, ज़्यादा तो नहीं, लेकिन थोड़ा कम होगा। बाकी जो खौफ पूरी तरह से खत्म तो अभिनव राजस्थान में होगा, लेकिन अभी थोड़ा खौफ कम हो जाएगा। जबराराम जी, आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, पुलिस के पास में साधन नहीं है, साधनों की कमी है। अपराधी घूमते हैं स्कॉर्पियो लेके, फॉर्च्यूनर लेके, और पुलिस वाले पुरानी गाड़ियाँ लेके पीछे जाते हैं। लेकिन बात साधनों की नहीं है जबराराम जी, भले ऊँट गाड़े हों लेकिन पुलिस मजबूत होनी चाहिए। पुलिस और जनता साथ में हो ना तो पुलिस वालों के पास ऊँट गाड़े भी हों और अपराधियों के पास स्कॉर्पियो या हेलीकॉप्टर हो ना तो भी उनको दबोच लें, ये मैं मानता हूँ। और इसी के लिए नए कानून बनाए कि पुलिस और जनता नज़दीक आ जाए तो अपराधियों की हिम्मत ही नहीं होगी अपराध करने की, अपराध पहले से ही रुक जाएंगे। तो जनता का डर कम होगा और अन्याय अत्याचार पर थोड़ा अंकुश लगेगा। चीज़ें जब सामने होने लगेगी, जनता के सामने होंगी, आमने सामने, तो अन्याय अत्याचार कम हो जाएगा। ये फायदे होंगे जनता को। अब इस नए कानून में क्या-क्या खास बातें हैं, ऊपर से नीचे तक मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहली चीज, एक पुलिस आयोग होगा, पुलिस कमीशन होगा, जिसमें मुख्यमंत्री भी होंगे, विपक्ष के नेता भी होंगे, गृह मंत्री भी होंगे, डीजी भी होंगे। यह सब मिलकर एक पुलिस आयोग बनेगा और वो पुलिस आयोग राजस्थान की पुलिस व्यवस्था की समीक्षा करेगा, इसकी चिंता करेगा। लेकिन आपको ताज्जुब होगा कि 2007 के बाद से पता नहीं ये कमीशन बना है कि नहीं बना, और मुझे नहीं लगता विपक्ष के नेता को भी पता होगा या इसमें कोई रुचि होगी कि चलो यार मैं भी उस कमीशन का मेंबर हूं और इसकी मीटिंग कराई जाए। अभी पिछले दिनों हमने आरटीआई लगाई थी और हमने पूछा था गृह विभाग से कि इस पुलिस आयोग की बैठकें कब कब हुई है दो साल में और इसके मेंबर कौन कौन है, तो हमको जवाब नहीं दे पा रहे, वो गोल गोल जवाब देते हैं, दूसरी बातें कर देते हैं। हमने अभी वापस अपील लगाई कि हमको तो आप ये बताओ कि पुलिस आयोग का गठन कब हुआ, इसमें कौन कौन लोग हैं, उन्होंने कब कब मीटिंग की और मीटिंग की तो उसमें क्या क्या डिस्कशन हुआ। क्योंकि ऊपर से पकड़ो ना, गंगा तो गंगोत्री से निकलती है। अभी हमको जवाब नहीं दे रहे, लेकिन वो जवाब तो हम उनकी नाक में से निकलवा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, वो तो निकालना पड़ेगा उनको। तो एक पुलिस आयोग होगा, यही तो मैं कह रहा हूँ 2022 में हम इन चीज़ों को लागू करवा देंगे, हम इसके पीछे पड़ गए हैं। पुलिस आयोग होगा जो पुलिस की नीतियों को तय करेगा, उसमें विपक्ष का नेता भी साथ होगा, मुख्यमंत्री भी, गृह मंत्री भी और डीजी भी। एक पुलिस एस्टैब्लिशमेंट बोर्ड होगा, पुलिस स्थापना बोर्ड होगा। पुलिस स्थापना बोर्ड दो काम करेगा, भर्ती का काम करेगा, नए कर्मचारियों की भर्ती, और उनके ट्रांसफर पोस्टिंग का काम करेगा। जो ट्रांसफर पोस्टिंग अभी भी अभी कहां से होती है आप समझते हैं, वहां से नहीं होगी। पुलिस एस्टैब्लिशमेंट बोर्ड इसे करेगा, ट्रांसफर पोस्टिंग दोनों का काम करेगा। हमने इसके बारे में भी पूछा है कि इसमें कौन कौन लोग हैं और उनकी बैठकें कब हुई है, तो वो भी बता नहीं रहे। लेकिन अब बताएंगे, जब हम लोग मिशन के तौर पे लगेंगे पीछे, वो बताएंगे भी, और वो जैसी सारी चीज़ें लागू होंगी तो पुलिस का करेक्टर बदलना शुरू होगा और ये हम कर देंगे 2022 में। इतना तो हमारे पास में मादा है, इतनी हमारे पास में ताकत है कि हम कर देंगे। और इसी के लिए मैं पिछले कई दिनों से लोगों को रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, मुझे एक हज़ार जिंदा, जागरूक और जिम्मेदार नागरिक चाहिए। उनको कहीं रोड पे जाके टायर जलाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मेरा साथ देने की ज़रूरत है। हाँ, हम इस आदमी के साथ हैं, खुले। किसके लिए साथ हैं? इसलिए नहीं कि ये हमारी जाति का इसके लिए साथ है, इसके लिए नहीं कि ये बहुत डायलॉगबाजी कर देता है इसके लिए साथ है, इसके लिए नहीं इसका चेहरा मोहरा ठीक है इसके लिए साथ है, इसके लिए नहीं साथ हैं। हम इसलिए साथ हैं कि ये जो नीतियां बता रहे हैं ये नीतियां लागू होनी चाहिए, इसके लिए हम इनके साथ हैं। ऐसे हमें जिंदा, जागरूक, जिम्मेदार नागरिक चाहिए जो राजस्थान सरकार के बने बनाए कानूनों को लागू करने में मेरी मदद करें। नए कानून तो अभी अभिनव राजस्थान में बनाएंगे, लेकिन जो बने हुए हैं उनको लागू करवाने में मेरी मदद करें। और उनके लिए मैंने शर्तें रखी है तीन। एक शर्त यह रखी है कि महीने में एक दिन मेरे साथ खड़ा होना पड़ेगा, क्योंकि साथ में बाहर आके जब तक खड़े नहीं होगे दोस्तों, उनको लगता ठीक है यार मोबाइल पे हाँ जी हाँ जी करते होंगे, संघर्ष करो हम आपके साथ हैं, लेकिन प्रैक्टिकली वो लोग साथ में नहीं है। जब सरकार को लग जाता है प्रैक्टिकली लोग इनके साथ में नहीं है, तो वो अपना अत्याचार अनाचार नहीं रोकती। आप देखो केंद्र सरकार ने कितना कितना एक साल लगाया, उनको जैसे ही लगने लगा कि किसान इन नेताओं के साथ में नहीं है तो उन्होंने सारी हदें पार कर दी। फिर भी जब से जैसे ही लगा उनको किसान मजबूती से गांव-गांव में साथ है, तो उनको कानून वापस लेने पड़े। हमको यहाँ कानून लागू करवाने हैं, हमको जैसे पुलिस एक्ट 2007 लागू करवाना है, हमें पंचायत राज अधिनियम लागू करवाना है उन्नीस सौ चौरानवे का लागू करवाना है। ग्राम सभा का आयोजन होना ही चाहिए हर तीन महीने में गांव में, और उसमें सारी बातें क्लियर होनी चाहिए, गांव में क्या विकास करना है, पैसा कहाँ जा रहा है, कैसे आ रहा है। हमें सूचना का अधिकार 2005 लागू करवाना ही, हमें सरकार में जो भी चीजें हो रही है साफ साफ दिखनी चाहिए। हम हमारे हमारे लिए बने हुए कानूनों को अगर लागू नहीं करवा सकते दोस्तों, तो भारत और राजस्थान का भविष्य बहुत खराब होने वाला, मैं आपको आज स्पष्ट कह रहा हूं। जिस देश के लोग सोए रहते हैं, जो बने बनाए कानूनों को लागू नहीं करवा सकते, होना तो यह चाहिए कि हम नए कानून लागू करवाएं, नए कानून बनवाएं। जैसे अभी चल रही है सेंटर में कोशिश किसान नेताओं की हम एमएसपी का कानून बनवाएं, ये तो होना चाहिए। लेकिन कानून बन गया उसके बाद उसको लागू करवाएं कि कृषि मंडी का जो कानून बना हुआ है उसको तो लागू करवाएं, चारागाह विकास की जो योजना बनी उसको लागू करवाएं, राष्ट्रीय शिक्षा योजना उसको लागू करवाएं, राष्ट्रीय स्वास्थ्य योजना लागू कराएं। ऐसे हमने कुछ पॉइंट्स हाथ में लिए हुए हैं, उसमें से एक ये पुलिस कानून है, इसलिए आपके सामने मैं इस लाइव में आया हूं।
कलाराम जी मिलेंगे लोग, आप में से ही मिलेंगे, कहाँ से मिलेंगे? आप आए ना जैसे देखने के लिए आए हो तो आ जाओगे। और मुझे तो केवल एक हज़ार चाहिए, मुझे तो लाखों की भीड़ नहीं चाहिए, मैं एक हज़ार में सारा काम कर दूँगा। लेकिन मैंने कहा ना एक हज़ार की शर्त यह है कि महीने में एक दिन मेरे साथ कहीं खड़े होंगे, दो दिन के लिए अपना मोबाइल लेके बैठ जाइए, इसको शेयर करिए और जिन जिन लोगों तक आपको जानकारी मिली पहुंचा दीजिए बस। आपको पता लग गया नया पुलिस कानून बन गया है, इसमें ये ये बातें हैं, ये लागू होनी चाहिए जनहित में, इस बात को आपको आगे तक प्रसारित करना है। जनमत ऐसे ही बनता है। जनमत बनने के बाद में किसी सरकार की औकात नहीं है कि वो उस बात को रोक सके। सरकारों की क्या जड़ होती है? बिल्कुल घास की तरह छोटी सी जड़ होती है। जनमत सामने आया, जनमत का सैलाब आया तो उसको हटना पड़ता वहां से, उसको झुकना पड़ता। तो एक तो चीज ये पुलिस आयोग की हो गई, दूसरी पुलिस स्थापना बोर्ड है, और तीसरा पुलिस जवाबदेही समिति है। ये जनता के लिए बनाई गई इस कानून में, स्टेट लेवल पे भी और हर जिले में एक पुलिस जवाबदेही समिति बनेगी जिसमें जनता के लोग होंगे जो पुलिस के किसी भी अत्याचार के खिलाफ सुनेंगे पब्लिक को डायरेक्ट। अभी कोई भी पुलिस का व्यक्ति अत्याचार करता है, गलत हरकत करता है, गाली गलौज कर देता है आपके साथ में बिना किसी गलती के, आप किसको शिकायत करेंगे? आप एसपी को शिकायत करेंगे, आप डीआईजी को शिकायत करेंगे, आईजी को शिकायत करेंगे, डीजी को शिकायत करेंगे। तो ये तो सब पुलिस के अधिकारी हैं। ज़्यादा चांसेस ये हैं कि ये उनकी बात में हाँ में हाँ मिलाएंगे कि नहीं, उसने सही कहा, उसने जो किया सही किया। इसलिए इस कानून में बना दिया गया पुलिस जवाबदेही समिति, स्टेट लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। वो भी अभी उन्होंने बनाई नहीं, हमने आरटीआई लगा रखी है, वो गोलमाल करते रहते हैं। अब हम उनसे जवाब निकलवाएंगे, पुलिस जवाबदेही समिति गठित करो। उसमें होंगे पब्लिक के लोग और उनको मजिस्ट्रेट की पावर रहेगी, और आप उनके सामने जाके कह सकते हैं कि मेरे साथ इस सब इंस्पेक्टर ने ये अत्याचार किया है, ये ठीक नहीं है। वो उनको बुलाएंगे, आपके सामने सुनेंगे, ताकि आपको तसल्ली होगी ये जो लोग हैं ये ये पुलिस के अधिकारी नहीं है, दूसरे लोग हैं, वो सुनेंगे आपको ढंग से। दशरथ सिंह जी, जनता नेताओं का एग्जाम होता है ना, इलेक्शन नेताओं का एग्जाम ही तो है, लेकिन जो एग्जाम लेने वाले लोग हैं, जो जनता है, वो मार्क्स गलत सलत दे देते हैं, बस प्रॉब्लम यहाँ पर है। नेता एग्जाम तो देते हैं हर पाँच साल में। तो जवाबदेही समिति गठित होनी चाहिए हर जिले में, वो भी हम गठित करवाएंगे 2022 में। मैं आपको टारगेट दे रहा हूं 2022 में ये जो काम है पुलिस का आयोग का, पुलिस स्थापना बोर्ड का, पुलिस जवाबदेही समिति का आयोग। लेकिन एक बात ध्यान रखिए कि पुलिस जवाबदेही समिति में कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं हो सकता जो पूरे जीवन में किसी भी राजनीतिक पद पर रहा हो, सरपंच रहा हो, चेयरमैन रहा हो, एमएलए रहा हो, सांसद रहा हो, वो इसमें नहीं हो सकता। तो ये लोग क्या करते हैं, इसमें एडजस्ट करने के लिए अपने कार्यकर्ताओं को घुसा देते हैं, वो पुलिस वालों में रोब मारते रहे। ये नहीं चलने देंगे हम। इस पुलिस जवाबदेही समिति में कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं हो सकता जो पहले किसी भी पद पर रहा हो या अभी किसी भी राजनीतिक पार्टी का सक्रिय सदस्य या पदाधिकारी हो, वो नहीं रह सकता।
फिर एक लास्ट चीज, हर थाने में एक सीएलजी गठित होगी, कम्युनिटी लाइजन ग्रुप, तो समाज के लोगों का एक समूह होगा। हर थाने के क्षेत्र में से ये चुने हुए लोग होंगे, हर गाँव में से एक होगा, मोहल्ले में होगा तो मोहल्ले से एक होगा, इस तरह के लोग होंगे और वो हर महीने थाने में मीटिंग किया करेंगे। उनमें से एक आदमी को चुना जाएगा संयोजक, पब्लिक की तरफ से, वो रहेगा संयोजक, और ये हर महीने थाने में समीक्षा करेंगे कि हमारे थाने का काम कैसे चलता है, और जो थानेदार जी हैं वो उनको बताएँगे सारी चीज़ें, इस महीने में हमने क्या-क्या काम किया, अपराध को रोकने के लिए हमने क्या-क्या काम किया। और ये जो सीएलजी मेंबर्स हैं ये थानेदार जी को सहयोग करेंगे। अगर कोई भी ऐसी गतिविधि हो रही है उनके मोहल्ले में जिसके बारे में उनको डाउट है कि कल को इसमें से कोई अपराध निकल सकता है, तो वो सूचना देंगे उनको। ये सामुदायिक ग्रुप मिलकर थाने का संचालन करेंगे एक तरह से अप्रत्यक्ष रूप से। लेकिन बन तो गए सीएलजी, सीएलजी के ग्रुप बन गए हैं। जितने भी सीएलजी के मेंबर बने उनमें से किसी को आज तक ये पता नहीं है कि मेरा दायित्व क्या है। जैसे पंचायत समिति कोई मेंबर बन गया, उसको नहीं पता मेरा, मेरी जिम्मेदारी क्या है, उसको मतलब है कि मुझे तो बस प्रधान बनाने में एक बार पैसे लेने हैं बस, उसके अलावा मेरा कोई काम नहीं है। जिला परिषद सदस्य को भी नहीं पता कि मेरी ड्यूटी क्या बनती है, किसी ने उनको एक कागज ही नहीं पकड़ाया कि तुम्हारे अधिकार हैं। ऐसे ही सीएलजी मेंबर्स को किसी ने नहीं बताया कि तुम हो क्या, तुम्हारी ड्यूटी क्या बनती है। उनको मूर्ख बनाने के लिए उनको शांति समिति टाइप बुला लेते हैं, जैसे होली पे बुला लेते हैं, दीपावली पे बुला लेते हैं, जबकि ये फर्जी है मामला पूरा। उनकी मीटिंग हर महीने होनी चाहिए, हर महीने उनकी मीटिंग होनी चाहिए और वो थाने में बैठ के समीक्षा करें। लेकिन ज़्यादातर लोग क्या कि वो पुलिस से जान पहचान के चक्कर में खुश हो जाते हैं, मैं मेंबर बन गया, मेंबर बन गया, वो खुश है उसमें, वो पूछता नहीं है मेरा अधिकार क्या है। अभी गुलामी इतनी ज़्यादा घुसी हुई है ना कि वो, वो पूछ भी नहीं पा रहा, अरे कागज़ तो पकड़ाओ, मेरे को आपने मेंबर बनाया, मैं करूंगा क्या। और उस सीएलजी में भी कोई भी राजनीतिक पार्टी का व्यक्ति नहीं हो सकता। अखबार में बड़ा आता है आज सीएलजी की मीटिंग हुई, अध्यक्ष का अध्यक्षता किसने की, थानेदार जी ने की। नहीं कर सकता थानेदार जी अध्यक्षता, अध्यक्षता कौन करेगा, जो संयोजक है वो करेगा। तो सीएलजी को ठीक से नहीं करने के पीछे पुलिस वालों का अपना स्वार्थ है कि ये अगर होगी लागू तो फिर हम क्या करेंगे। अगर पब्लिक इस तरह से कंट्रोल करने लग गई तो फिर मजा क्या थानेदार होने का। तो वो कोशिश करेंगे कि, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं पुलिस में कई लोग इतने प्यारे हैं जो चाहते हैं कि पुलिस ठीक से काम करे, उनको स्वतंत्रता मिले तो वो पुलिस को बहुत ढंग से चलाना चाहते हैं, पब्लिक को साथ लेकर चलाना चाहते हैं, लेकिन उनको मुक्त करना पड़ेगा, दबाव से मुक्त करना पड़ेगा। ऊपर का जो दबाव पड़ता है इसके चक्कर में वो अनैतिक काम करते हैं।
तो पुलिस का ये जो सीएलजी गठन है, ये भी ठीक से होना चाहिए, ये हम करवाएँगे। एक बार में तो हमारी सारी बातें मानेंगे नहीं, क्योंकि राजनेता, पुलिस सबके अपने अपने स्वार्थ हैं। जनहित में उनको मोड़ना इतना आसान काम नहीं, बहुत मुश्किल काम है। पर हम कोशिश करेंगे कि कुछ कुछ भ्रम, जिसे हम कहते हैं आँख की शर्म, कुछ तो स्थापित हो। एकदम यूँ ही आटे की, आटे में नमक जितना तो चले, लेकिन नमक की रोटियाँ बना बना के खिला रहे हैं, ठीक बात नहीं है। ये कोशिश करनी है। जो 300 लोग हमारे साथ आ गए उन सबसे मेरा रिक्वेस्ट है कि एक बार की अगर आपने पहले शेयर नहीं किया, अगर कर दिया तो फिर नहीं करें, अगर पहले नहीं किया तो एक बार की बटन दबा दें, सामने आपके लिखा शेयर का बटन, उसको शेयर कर दें, ताकि आपके आसपास में आपसे प्रभावित जो लोग हैं, जो आपको कुछ समझते हैं, उन तक भी बात पहुंच जाए कि अच्छा इन्होंने आज ये बात शेयर की, इसका मतलब कोई दमदार बात होगी। और कल जब आपको टाइम मिल जाए, टाइम मिल जाए तो इस पर कुछ लिखना, जो भी बात आपको समझ में आए उस बात को लिखना अच्छा लगेगा। जब आप अपनी भाषा में लिखोगे कि अब मैं चाहता हूं कि राजस्थान पुलिस अधिनियम 2007 लागू हो जाए, लोग पूछेंगे यार इसमें क्या है, तो आप बताएंगे इसमें ये ये चीज़ें हैं। आपने ज़िंदगी में दसवीं की परीक्षा पास की होगी, बारहवीं की पास की होगी, लेकिन ये मेरी लोकतंत्र वाली परीक्षा पास कर लोगे तो राजस्थान और भारत को बहुत कुछ दे के जाओगे। दसवीं बारहवीं की परीक्षा या एमए की परीक्षा या कोई दूसरा कंपटीशन दे के नौकरी पा सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने परिवार का जीवन चला सकते हो, लेकिन ये मेरे वाली परीक्षा पास कर लोगे, इस देश का जीवन ठीक कर दोगे। ये जो देश है, इस देश को ठीक कर दोगे। जिम्मेदारी आप ही लोगों की है। आप सोचते हो ये नेता वेता कर देंगे, क्यों करेंगे बेचारे वो वो अपनी ज़िंदगी ठीक करेंगे, आपकी काय को करेंगे? इसके लिए तो मर रहे हैं वो, इसके लिए पैर पकड़ रहे हैं, इसके लिए पैसा खर्च कर रहे हैं, वो आपके लिए थोड़े कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे? हम पत्र लिखेंगे, ज्ञापन देंगे और प्रदर्शन करेंगे। एक दिन हम प्रदर्शन करेंगे, पुलिस मुख्यालय पर प्रदर्शन करेंगे और उसमें स्पष्ट कहेंगे कि आप पुलिस अधिकारियों की ड्यूटी में स्पष्ट लिखिए कि इनका ट्रांसफ़र इस जगह पर दो वर्ष के लिए किया जाता है। स्पष्ट लिखिए ताकि कर्मचारी अधिकारी को पता रहे कि मैं आ गया हूं, मुझे दो वर्ष के लिए यहां पर सर्विस करनी है। और पुलिस कर्मियों की ड्यूटी आठ घंटे हो जैसे दूसरे कर्मचारियों को हो, इसकी भी हम भरपूर कोशिश करेंगे। चौबीस घंटे की ड्यूटी क्या होती है? ये तो मानवाधिकार का उल्लंघन है।
ये कोई नौकरी होती है क्या? चौबीस घंटे। पेशाब करने की भी छुट्टी नहीं है। पुलिस के कानून में आप आप कह दो कुछ जगह ये चल रहा था और मैं पेशाब करने चला गया था, फिर भी सस्पेंड हो सकते हो, पूरा थाना सस्पेंड होगा। आपको कि मैं नहीं था, नहीं थे, लेकिन आपकी ड्यूटी थी। <laughs> तो पेशाब करने की छुट्टी भी नहीं है। तो ये भी हम करवाएँगे कि उनकी ड्यूटी आठ घंटे की हो और उसके बाद में रोटेशन हो ड्यूटी का आठ आठ घंटे का। आपके पास सत्तर अस्सी हज़ार कर्मचारी हैं, रोटेट करो ढंग से, रीऑर्गेनाइज करो उनको। ये क्या बहाना हो गया, कर्मचारी कम है कम है। दुनिया में क्या चीज़ संभव नहीं है, जब टेक्नोलॉजी आ गई अब। पहले ठीक है, ऊँटों पे घूमते थे, ज़्यादा ज़्यादा मोटरसाइकिलों पे घूमते थे, उन पर गाड़ियाँ वाड़ियाँ, मोबाइल, इंटरनेट सब आ गया। अब सत्तर अस्सी हज़ार आपके पास कर्मचारी हैं तो उनकी ड्यूटी आठ घंटे कर सकते हैं। मैं बना के दे दूँ कल नक्शा इनको, ये कैसे करते हैं? तो इस पर भी हम लोग मेहनत करेंगे ताकि उनकी ड्यूटी आठ घंटे हो जाए। पुलिस में भ्रष्टाचार कैसे कम होगा? पुलिस वाले पैसा खाने, खाना कम कैसे करेंगे? मैं कमल भाई पुलिस मित्र के बारे में अभी बताऊँगा आपको, थोड़ा थोड़ा धैर्य रखिए। ये जो योजना थी ना, ये गांव-गांव में ऐसे पुलिस मित्र खड़े करने थे, हर गाँव में एक पुलिस मित्र खड़ा करना था और कागजों में इन्होंने पुलिस मित्र बना दिए हर गाँव में, हजारों की संख्या में वो कागजों में बना दिया उन्होंने। ये इस कानून में ये भी लिखा ना, हर गाँव में एक पुलिस मित्र होगा, वो बना दिए कागजों में इन्होंने। पुलिस में भ्रष्टाचार कैसे खत्म होगा? तो आप किसी कांस्टेबल या सब इंस्पेक्टर की जगह अपने आप को देखिए। अच्छा सा टैलेंटेड व्यक्ति है, युवा है, वो पैदा हुआ जब भ्रष्ट नहीं था, जब उसने एग्जाम दी तब भी भ्रष्ट नहीं था। हालाँकि एग्जाम दे रहा है जब उसके दिमाग में बहुत सारी चीजें हैं, जब एग्जाम दे रहा है तो उसके दिमाग में बहुत सारी चीजें हैं कि पुलिस में नौकरी लगने के बाद में खूब सारा पैसा एक्स्ट्रा आ सकता है, उससे ज़िंदगी को शानदार बनाया जा सकता है, ये उसके दिमाग में होता है। इसलिए वो टीचर की नौकरी छोड़ के और पुलिस में जाना पसंद करता है। तो भ्रष्ट क्यों होता है पुलिस वाला? तो वो वैसे ही होता है जैसे दूसरे विभाग के होते हैं। राजस्व विभाग के लोग भ्रष्ट होना चाहते हैं, हेल्थ विभाग के अधिकारी, डॉक्टर, सब सब अतिरिक्त पैसा चाहिए उनको, आरएस को अतिरिक्त पैसा चाहिए, तहसीलदार को अतिरिक्त पैसा चाहिए, राजनेताओं को खूब सारा पैसा चाहिए, उनका तो पेट ही नहीं भरता है। ये पैसा क्यों चाहिए?
जब तक आप उसकी जड़ में नहीं जाएँगे, तब तक आप समझ नहीं पाएँगे। पुलिस वालों को भ्रष्ट कहते रहो, वो भ्रष्ट रहेंगे। आप चाहे रोज दो पकड़ो थानेदार या पाँच पकड़ो रिश्वत लेते हुए, अगले दिन आपको और पाँच मिल जाएँगे और हर थाने में ऐसा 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 सिस्टम चलेगा। उससे भ्रष्टाचार खत्म कभी भी नहीं होगा। आप एक बेल को काटोगे, पाँच फूटती नहीं। क्यों फूटती है? उसका एक ही कारण है, इस पैसे का आकर्षण इतना ज़्यादा है। जैसे पतंगे होते हैं ना, पतंगे, उनका उस जो रोशनी होती है उसका आकर्षण इतना ज़्यादा होता है कि वो जाके उस बल्ब से टकराएगा, आग से टकराएगा, मरेगा। आकर्षण इतना ज़्यादा। पतंगे मरते हैं ना जाके, लाइट के ऊपर जाके टकराते हैं, फिर मर जाते हैं। तो ये कोई अच्छा काम नहीं है, वो कोई कोई खुश ज़िंदगी नहीं जी रहे हैं, अच्छी ज़िंदगी नहीं जी रहे हैं पैसा खा के, लेकिन उस पैसे का आकर्षण है और उस पैसे के आकर्षण से वो करते क्या है, ध्यान दीजिए इस बात पे। उस पैसे से वो समाज में प्रतिष्ठा पाना चाहते हैं, समाज को बताना चाहते हैं कि देखिए हमारे पास खूब सारा पैसा है, देखिए हमारा बहुत बड़ा मकान, देखिए हमारा खूब सारा प्लेट, देखिए हमारी सोने की चेन, देखिए हमारा महँगा मोबाइल, देखिए हमारी महँगी गाड़ी। क्योंकि अधिकतर लोग जो ये कांस्टेबल में और सब इंस्पेक्टर में आते हैं, बहुत पैसे वाले घरों के नहीं होते। उनकी भी इच्छा होती है कि उनके गाँव में जो दो चार पैसे वाले हैं उनकी तरह के ये हो जाएं। देखते हैं ना गांव में, हमारे घर में गरीबी है, उनके पास बहुत पैसा है, हम भी ऐसे कैसे हो जाएं। वो जो आकर्षण है प्रतिष्ठा का पैसे के कारण, फिर हम शादी ब्याह में बहुत लंबा चौड़ा टेंट लगाएंगे, फिर लोग कहेंगे वाह भाई वाह क्या टेंट लगाया। ये जो प्रतिष्ठा है पैसे की, उसके कारण से वो लालच पड़ता है उनके दिमाग में, उससे बाहर निकल ही नहीं पाते। फिर वो अपनी आवश्यकताओं को बढ़ाते ही रहते हैं, वो कम होती ही नहीं है और उस जाल में उलझ जाते हैं, दलदल है वो सारा, उससे बाहर निकल ही नहीं पाते वो लोग। रूपाराम जी बिल्कुल सही कह रहे हो, समाज का माहौल ही ऐसा है। अगर समाज में ये हो जाए कि किसी ईमानदार पुलिस अफसर की बहुत ज़्यादा इज्जत हो, किसी शिक्षक की बहुत ज़्यादा इज्जत हो, किसी कलाकार की बहुत ज़्यादा इज्जत हो, वो मुख्य अतिथि बने, मुझे लग रहा है फिर कौन पैसे के चक्कर में पड़ेगा। अमेरिका में, यूरोप में होगा करप्शन, लेकिन अपनी तरह नहीं है वहाँ पे। इसका कारण यही है कि वहाँ पर प्रतिष्ठा के दूसरे मानक हैं, पैसा नहीं है। ठीक ठाक है पैसा लोगों के पास, कमाते हैं, जिनको कमाना हो बिजनेस में चले जाते हैं, नौकरी में नहीं रहते। जिनको पैसा कमाना होता है वो चले जाते हैं बिजनेस में, तो बिजनेस में कमाओ पैसा। यहाँ क्या बिजनेस में चांसेस कम है पैसा कमाने के, ये भी एक कारण है। अभी राजस्थान की या दूसरे के प्रदेशों की आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं है कि आदमी इस बेईमानी के पैसे के अलावा ईमानदारी से पैसा कमा सकता है। समाज में इसके चांसेस भारत में बहुत कम है। आर्थिक पिछड़ापन है, विकास की गति बहुत कम है। वो ठीक हो जाएगी तो कौन ये काले पीले काम करके और पैसा इकट्ठा करेगा। तलवार तो इनके भी लटकी रहती है। आप ये सोचो कि ये पैसा लेते हैं तो सुखी होते होंगे, डरे हुए रहते हैं, प्लॉट किसी और के नाम कराते हैं, पैसा कहीं और रखते हैं, डरे डरे से रहते हैं, नींद नहीं आती है। कोई कहते ऐसी भी वाले घूम रहे हैं चारों तरफ तो उनको नींद नहीं आती कि मेरे लिए तो नहीं आ रहे हैं।
अब यहाँ क्या कोई किसी का नहीं है ना, तो कोई अच्छी सिचुएशन नहीं। आपको लगता है ये बेईमानी के पैसा कमा रहे तो बहुत मस्ती में सो रहे होंगे, ऐसा नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। ये कब खत्म होगा? इसके लिए बड़ी योजना बनानी पड़ेगी, जो हमने अभिनव राजस्थान में बनाई है। बड़ी योजना, व्यापक, और उसके बाद नहीं हो पाएंगे, भ्रष्ट हो नहीं पाएंगे, उल्टी होने लगेगी भ्रष्टाचार में। जैसे शराबी को शराब छुड़वाते हैं ना, तो एक इंजेक्शन देते हैं, उसके बाद वो शराब की तरफ देखता तो उल्टी होने लगती है उसको। तो इनके मन में इस, इस तरह के पैसे के प्रति घृणा भर देंगे हम लोग, इतनी ज़्यादा भर देंगे उनको उल्टी होगी कि यार ये काम मैं करूँगा क्या, और फिर वो मस्त हो जाएंगे। एक बार पूरा पूरा समाज को बाहर निकालना पड़ेगा। अभी आप सोचते हो कि पुलिस वाले ही भ्रष्ट हैं, तो भ्रष्टों की लाइन लंबी है, उस पर कभी मैं बोलूँगा कि समाज में कौन कौन भ्रष्ट हैं, हम खुद लोग कितने भ्रष्ट हैं। अच्छे अच्छे लोगों के बारे में आपको बताऊंगा कितने भ्रष्ट हैं लोग। एक दुकानदार है वो जिसको सौ रुपया लेता आपसे किसी चीज़ के, माचिस के, बीड़ी के, चाय के, और उसको उसमें से दस रुपया देना होता सरकार को सौ रुपये में से, वो नहीं देता, लेकिन वो अपने आप को भ्रष्ट नहीं कहता। वो टैक्स की चोरी करता, वो भ्रष्ट नहीं है। लेकिन सरकार का आदमी अगर पब्लिक से कहीं पैसे लेता है तो भ्रष्ट। ऐसे भ्रष्टाचार की बड़ी सुविधाजनक परिभाषाएं हैं। तो वो दुकानदार तो भ्रष्ट नहीं है जो आपका पैसा टैक्स का जो सरकार के खजाने में जाना चाहिए वो जमा नहीं करवा रहा है, जिसके कारण से सड़क बनाने में दिक्कत हो रही है, जिसके कारण स्कूल ठीक से नहीं बन पा रही है, वो तो बेईमान नहीं है। परिभाषाएं बदल दी उन्होंने बेईमानी की। उस पर भी कभी बात करेंगे एक दिन, लेकिन आज हमारी जो बात थी मुख्य रूप से वो पुलिस कानून 2007 पर थी। हम लोग चाहते हैं कि पुलिस का कानून 2007 का लागू हो जाए, तो कुछ कुछ आंख की शर्म पैदा हो जाए, कुछ कुछ सुधार हो जाए। बहुत ज़्यादा अपेक्षा आप नहीं कर सकते, लेकिन 50 परसेंट सुधार तो पुलिस की व्यवस्था में हो जाएगा। और इससे पुलिस को भी फायदा है, पुलिस के कर्मचारी शांति से अपनी नौकरी करेंगे, जिनको अच्छे से नौकरी करनी है, ईमानदारी से करनी है, वो बढ़िया से नौकरी कर पाएंगे। अभी तो क्या है कि इसमें गेहूं के साथ गुण भी पिस रहे हैं। ईमानदार पुलिस वाले भी बहुत परेशान हैं, वो समझ ही नहीं पा रहे, हम नौकरी के चक्कर निकल नहीं पा रहे वहां से बाहर, वरना उनको चांस मिले तो एक दिन पुलिस में ना रहे, कंटाल गए उससे। ऐसी व्यवस्था हो। हम लोग कोशिश करेंगे कि 2022 में इस पुलिस कानून 2007 को काफ़ी कुछ लागू करवा देंगे।
ऐसे ही दूसरे कानून बने हुए उनको भी हम लागू करवाएँगे, दूसरी योजनाओं को लागू कराएँगे, लेकिन आप हमारा साथ देना। और साथ देने के लिए सबसे पहला दिन 29 दिसंबर 2021 जयपुर। मेरा साथ देने के लिए पहला दिन आपका। मैं इंतजार करूँगा जयपुर में। क्या योजना रहेगी ये पंद्रह तारीख तक आपको स्पष्ट हो जाएगी, लेकिन आप मन में बिठा लेना कि इस आदमी के कहने से हम लोग जयपुर में एक दिन जाएँगे, जैसे एग्जाम देने जाते हैं, जैसे भतीजी की शादी में जाते हैं, ऐसे एक दिन जाएँगे, खुद की जेब से खर्चा लगा के और खड़े रहेंगे, ये जो बात कहेगा इसके साथ खड़े रहेंगे एक दिन के लिए। और आप देखना कितना मजा आता है आपको। शाम को वापस आओगे तो संतुष्टि के साथ आओगे कि आज हम एक भले काम के लिए गए थे। और जब चेंज आएगा, जब चेंज आएगा व्यवस्था में तो आपको आनंद आएगा, आपको लगेगा कि ये काम हमने करवाया था, हम गए थे, खड़े रहे थे हम खुद। एक तो होता ना किसी नेता ने करवाया था, एक होता कि मैंने करवाया, मैंने खुद ने, मैं गया था वहां पे, हम संगठित रूप में गए थे। उनतीस तारीख दिसंबर की आप रिजर्व कर लेना अभी से और निकलना घर से बाहर, आलस तोड़ना थोड़ा सा। आलस नहीं तोड़ोगे तो ऐसे ही शोषण होता रहेगा, ऐसी व्यवस्था और खराब होती रहेगी। उनतीस दिसंबर को हम लोग गायों के लिए खड़े होंगे वहां पे, ये जो भटकते गोवंश हैं उसके लिए खड़े रहेंगे और पूरा ढंग से एक सुंदर तरीके का प्रदर्शन होगा जैसा आज तक राजस्थान में नहीं हुआ। उसमें हमारे साथ आप पार्टिसिपेट करिएगा, आपको बहुत बहुत अच्छा लगेगा, मन में संतुष्टि आएगी। जैसे कई बार हम अच्छा सा खाना खाते हैं, संतुष्टि होती है कि आज तो मजा आ गया खाना खाने गया। ऐसे ही आप जब शाम को आओगे और आखिर गांव में कहोगे कि मैं इस काम के लिए गया था, तो वाकई में आपको सामने वाले की आंखों में और आपकी आंखों में दोनों जगह विश्वास दिखाई देगा। तो जरूर पधारिएगा उस दिन उनतीस दिसंबर को। और फिर हर महीने एक दिन आना आपको, एक दिन आपको सोजत में आना है, एक दिन आपको सांभर में आना है, एक दिन आपको खेजड़ली के लिए आना है। तो हमारे जो मुद्दे हैं उनके ऊपर आपको आना है और आपको मज़ा आएगा वो काम करके। और बुधवार शनिवार को आप थोड़ा सा नियम रखिएगा, सवा आठ बजे आ जाएं, ताकि जैसे आज हमने पुलिस में बात, पुलिस पर बात की है, इतने लोगों तक बात पहुंची है, आप और लोगों को कहेंगे ये बात, और लोगों तक बात पहुंचेगी, फिर हम लेटर्स लिखेंगे, हम ज्ञापन देंगे, प्रदर्शन करेंगे, तो ये मुद्दा सुलझ जाएगा। ऐसे ही सुलझते हैं। लेकिन पहले आपको आमंत्रण देना होता है, बिना आमंत्रण के आप लोग भी नहीं आते हैं। ऐसे होता तो सन सैंतालीस के बाद से अभी तक पता नहीं देश कहाँ से कहाँ पहुँच जाता। Thank you so much मेरे साथ एक घंटे तक बने रहने का। और जो लोग बाद में वीडियो देख रहे हैं इसको, उनसे मेरी अपेक्षा रहेगी कि वो शेयर करें, इस बारे में लोगों को बताएं, लिख के बताएं कि ये जो पुलिस कानून 2007 है ये लागू होने से पुलिस के कर्मचारियों को भी आराम होगा और जनता को भी आराम होगा, और पुलिस में राजनीतिक दखल कम होगा और जनता और पुलिस ज़्यादा जुड़ेंगी और अपराध होना रुक जाएंगे। क्योंकि जितने भी अपराधी घूमते हैं समाज में, चोरी चकारी करते हैं, चाहे वो कोई तस्करी का धंधा करते हैं, तो मोहल्ले वालों को तो पता होता है कि इस घर में आजकल कुछ मामला अलग चल रहा है।
इस घर में मामला अलग चल रहा है, इसलिए तो यहाँ पर ये अलग से पैसा आ रहा है। तो सीएलजी अगर मजबूत रहेगी, हमारा जो सामुदायिक समूह है पुलिस का, वो मजबूत रहेगा, तो पहले ही सूचना पहुंच जाएगी कि ध्यान रखना साहब यहाँ कुछ गड़बड़ चल रही है, ध्यान रखना साहब उनका लड़का आजकल थोड़ी गतिविधियां उसकी ठीक नहीं है, तो हमारे मोहल्ले में ये चार पांच लोग हैं जिन पर नज़र रखने की ज़रूरत है। तो जब भी कोई अपराध घटित होना होगा उससे पहले उनको धर लिया जाएगा, उसका ये आराम होगा कि अपराध घटित होने से पहले ही रोक लेंगे। जगदीश जी कह रहे हैं अगली बार पेपर आउट पर करना। एक भाई मेरा पैरा टीचर्स की बात भी कह रहा है, मुझे सब मुद्दे ध्यान है और मैं कोशिश करूंगा कि सब पर एक एक करके बोलूंगा। लक्ष्मण भाई आपने बात लिखी बार बार, मैं समझ रहा हूं और मैं इस पर भी बोलूंगा। अगली, अगले, अगली मुलाकात में हम लोग एमएसपी पर बोलेंगे, जो बात चल रही राष्ट्रीय स्तर पर कि न्यूनतम समर्थन मूल्य देने से किसानों की किस्मत कितनी बदलेगी, ये पॉसिबल है या नहीं है, और इसके अलावा क्या व्यवस्था हो सकती है जो और ज़्यादा सरल हो, किसानों के हित में हो, उस पर भी हम बात करेंगे। आपको खूब सारी शुभकामनाएं। और मैं आपको बता दूं, उनतीस दिसंबर को हमारा जो कार्यक्रम होगा जयपुर में, उसकी सफलता या असफलता पर आगे हमारा सब कुछ निर्भर करेगा। आप साथ दोगे तो बंदा चलता रहेगा। आप कहोगे नहीं हम तो मस्त हैं अपनी दुनिया में, जैसा शोषण होता रहे होता रहे, तो अकेला मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। इसलिए आप सबको बार बार निवेदन कर रहा हूं कि मेरे साथ आइए। हो सकता है आपकी पहले की कई धारणाएं हों, पारिवारिक समस्याएं हों, मजबूरियां हों, कुछ भी हों, लेकिन अब एक साल मेरे साथ जी कर देखिए, लोकतंत्र में जी कर देखिए, आपको अलग लगेगा, आपको आनंददायक लगेगा। खूब खूब शुभकामनाएं आपको। शुभ रात्रि।